Uddhav Thackeray Maharashtra में लगातार कमजोर पड़ते चले जा रहे हैं। धीरे धीरे जैसे उनका जनाधार है वो घटता जा रहा है महाराष्ट्र के सत्ता के गलियारों में, और जो उनके नेता हैं तमाम वो धीरे धीरे एकनाथ शिंदे गुट का दामन थाम रहे हैं और वो यही आरोप लगा रहे हैं कि बाला साहेब ठाकरे के विचारों की हत्या करने में लगे हुए हैं uddhav thackeray, और उन पॉलिटिकल पार्टीज के साथ में गठबंधन उन्होंने कर रखा है जिन्हें बाला साहेब ठाकरे कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते। अब जब एक तरफ जहां uddhav thackeray पूरी तरीके से अलग थलग पड़ चुके हैं, कोई भी बड़ा राजनेता उनके साथ में नहीं खड़ा है, तो ऐसे में अब uddhav thackeray ने एक बड़ी राजनीतिक चाल चली है किसी भी तरीके से जो uddhav thackeray गुट की shiv sena है उसे सरवाइव करने के लिए। क्या उन्होंने बड़ी चाल चली है? दरअसल उनकी तरफ से एक बहुत बड़ा ऐलान किया गया है फ्यूचर राजनीति को लेकर के। उन्होंने क्या ऐलान किया इस पर हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे, लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़े उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। uddhav thackeray ने दरअसल आनन फानन में एक मीटिंग बुलाई है और उस मीटिंग में उन्होंने बड़े-बड़े दरअसल दावे किए हैं। जो मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबरें निकल करके सामने आ रही है उसके मुताबिक ठाकरे गुट के सभी जिला प्रमुखों की मीटिंग में uddhav thackeray ने यह दावा किया है कि भविष्य में वो महाराष्ट्र में महिला मुख्यमंत्री दे सकते हैं। uddhav thackeray के इस दावे के बाद में अब ये जो कयास हैं वो लगाए जा रहे हैं कि क्या uddhav thackeray आगामी विधानसभा चुनाव में अपनी पार्टी की तरफ से अपनी पत्नी रश्मि ठाकरे को as a chief ministerial candidate उतारने वाले हैं, क्योंकि जो ये उनकी तरफ से दावा किया गया उसके बाद में राजनीतिक गलियारों में ये चर्चा तेज हो चुकी है कि uddhav thackeray कहीं ना कहीं अपनी जो उनकी राजनीति थी उसको वो वहां पर बरकरार नहीं रख पाए, वो मुख्यमंत्री लगातार नहीं रह पाए पांच साल तक। तो ऐसे में अब जनता के जनाधार को वापस लेने के लिए, जनता के बीच में एक तरीके से विश्वास जगाने के लिए अब वो रश्मि ठाकरे को मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित कर सकते हैं अगले विधानसभा चुनाव में। और बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि जो uddhav thackeray ने ये दावा किया है, जो वो महिला मुख्यमंत्री देने की बात कर रहे हैं, वो उसके बाद किया गया जो आदित्य ठाकरे ने तेजस्वी यादव के मुला-, साथ में मुलाकात की थी, तो क्या लालू प्रसाद यादव वाला फॉर्मूला अब अपनाने जा रहे हैं uddhav thackeray महाराष्ट्र में? क्योंकि जो लालू प्रसाद यादव ने अपनी पत्नी को दरअसल उतारा था उसी की तर्ज पर अब जो है uddhav thackeray अपनी पत्नी रश्मि ठाकरे को मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार बना सकते हैं। बहरहाल जो ठाकरे की तरफ से दावा किया जा रहा है और जो अगर ठाकरे ये कदम उठाते हैं तो क्या इससे shiv sena जो बुरी तरीके से, आ, पिछड़ती चली जा रही है, उसका जनाधार लगातार घटता चला जा रहा है, क्या वो shiv sena को एक बार फिर से रिवाइव करा पाने में दरअसल कामयाब हो, हो पाएंगे? इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।